श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, महर्षि संतसेवी प्रवचन पीयूष। गुरु आज्ञा पालन ही सच्चा सेवा है, इस प्रवचन का प्रथम भाग। समवेत समादरणीय सज्जन वृंद, आदरणीय माताओं तथा भक्तिमती बहनों, मुझ अज्ञ अकिंचन का आप जिन सज्जनों ने स्वागत और अभिनंदन किया है, उन सबका मैं सादर अभिवंदन करता हूँ और अनेकानेक धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ। अस्वस्थ अवस्था में रहने पर भी मैं आप लोगों के दर्शनार्थ यहाँ आ गया। यह परम पूज्य गुरुदेव की कृपा है, या दया कहा नहीं जा सकता। यहाँ कृपा और दया दोनों शब्दों के अर्थों में जो भेद है वह बतला देना आवश्यक है, क्योंकि कतिपय सज्जन कृपा और दया दोनों का एक ही अर्थ करते हैं, किंतु विद्वत जन का कथन है कि दोनों में अंतर है। बिना प्रयास किए जब अभिलषित वस्तु की प्राप्ति होती है तो वह प्रभु की कृपा कहलाती है, और जब श्रम करने पर अभिलषित वस्तु की प्राप्ति होती है तो वह दया कहलाती है। कृषक लोग कामना करते हैं कि वर्षा हो, वर्षा होती है और फसल लहलहा उठती है, यह प्रभु की कृपा कही जाएगी। वर्षा नहीं होने पर जब उसी फसल के लिए वे कुआं खोदते हैं, बोरिंग करते हैं या नदी तालाब से जल लेकर खेती पटाते हैं और तब जो फसल लहलहाती है, यह प्रभु की दया कही जाएगी। बिल्ली का छोटा बच्चा म्याऊं म्याऊं करता रहता है। उसकी माँ को उसकी सुरक्षा की चिंता होती है। वह उसे एक जगह से दूसरी और दूसरी से तीसरी जगह ले जाकर रखती है और उसकी सुरक्षा करती है। हम कह सकते हैं कि बिल्ली के बच्चे को अपनी माँ की कृपा प्राप्त है। दूसरी तरफ अपने बंदरिया, आपने बंदरिया और उसके बच्चों को जंगल में या पेड़ों पर उछलते कूदते देखा होगा। जैसे ही कोई आहट होती है, बंदरिया अपने बच्चे की ओर देखती है। बच्चा दौड़कर आता है और अपनी माँ की गोद में बैठ जाता है। माँ बच्चे को सीने से लगाकर पेड़ पर ऊपर चढ़ जाती है। बच्चे ने प्रयास किया, तब उसकी माँ ने उसे सुरक्षा दी। यह उसकी दया कही जाएगी। अर्थात बिल्ली के बच्चे को माँ की कृपा प्राप्त होती है और बंदर के बच्चे को माँ की दया। संत पलटू दास जी महाराज ने लिखा है, माता बालक कह राखती जो प्राण है, फनी मणि धरे उतार वाही पर ध्यान है, माली रक्षा करे सिंचता पेर ज्यो, अरे हारे पलटू, भक्त संग भगवान गऊ और बख्श त्यों। उन्हें प्रभु की अनुकंपा से आज अखिल भारतीय संतमत सत्संग का यह नववा नववा वार्षिक अधिवेशन होने जा रहा है। संत मत अर्थात संतों का मत, यह किसी एक संत के नाम पर चलाया गया मत नहीं है। इसमें सभी धर्म, मजहब, संप्रदाय, रिलीजन आदि के संतों की मान्यता है। संत मत में कोई संत श्रेय और कोई हेय नहीं, बल्कि सभी उपादेय हैं। अभी आप लोगों ने सुना कि संत मत समुद्र मत है। एक बार कुएं ने समुद्र से कहा, जितनी नदियां आपके पास आती हैं, आप सबको अपनी गोद में बिठाते हैं, किंतु मैं वर्षों से आपके निकट रहता हूं, आप मेरी पूछ तक नहीं करते। पिता की दृष्टि में सभी संतान समान होनी चाहिए, फिर ऐसी विषमता क्यों? समुद्र ने उत्तर दिया, मेरे पास जितनी भी नदियां आती हैं, वे सभी अपने तटबंधों को तोड़कर आती हैं, इसलिए उन सब के लिए मेरी गोद है। लेकिन तुमने तो अपने चारों ओर चार दीवारी बना रखी है, फिर तुम मेरी गोद में कैसे आओगे? तुम भी अपनी चार दीवारी को तोड़ दो तो तेरे लिए भी यह गोद है। श्रोताओं की ओर से श्री सदगुरु महाराज की जय। संतमत कहता है कि चार दीवारी को तोड़ो, धर्म, मजहब, संप्रदाय की संकीर्णता से ऊपर उठो। संत मत में सभी संतों के विचारों का समावेश है। यही कारण है कि आज इसमें वैदिक धर्मावलंबियों के साथ साथ ईसाई, इस्लाम, बौद्ध, जैन, सिख आदि सभी मत के लोग सम्मिलित हैं। संत मत में जहां आप वेद और पुराण की बातें सुनेंगे, वहीं आप बाइबिल और कुरान की बातें भी सुन पाएंगे। यह सर्वधर्म समन्वय मत है। अभी आप लोगों ने रामचरितमानस का पाठ सुना, उसमें प्रसंग यह था कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जब लंकापति रावण का संहार कर श्री सीता जी का उद्धार कर विभीषण को वहां का राजभार सौंप कर अयोध्या आए और राज सिंहासन पर बैठकर राज्य संचालन करने लगे।
तब उन्होंने गुरुजन, पुरजन, सज्जन, ब्राह्मण, प्रजागण, प्रवृत्ति सबको बुलाकर उपदेश दिया। उपदेश में पहली बात उन्होंने कही, बड़े भाग मानुष तनु पावा। इस वाक्य में भगवान श्री राम नर्तन की उपादेयता बतलाते हैं। वे इस बात को भली भांति जानते थे कि जब तक हमारी प्रजा इस संसार में रहेगी उसे किसी प्रकार का दुख नहीं होगा। शरीर के साथ का वर्तमान कालिक जीवन उनका सुखमय है, किंतु यह शरीर एक न एक दिन अवश्य छूटेगा। शरीर छूटने के बाद वे जहां जाएं वहां भी उनका जीवन सुखमय हो, इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए वे उनको मार्गदर्शन देना चाहते हैं। क्योंकि मानव शरीर पाने पर भी सभी के विचार व्यवहार एक से नहीं भिन्न भिन्न होते हैं। उदाहरणार्थ, जिस समय भगवान श्री राम रावण से युद्ध कर रहे थे उस समय उन्होंने कहा था, जनि जलपना करी सुजस नासही, नीति सुनहि करहि क्षमा, संसार मह पुरुष त्रिविध, पाटल रसाल पनस समा, एक सुमन प्रद एक सुमन फल, एक फलई केवल लागही, एक कहीं कहीं करही अपर, करही कहत न बागही। भगवान श्री राम रावण से कहते हैं कि तुम बकवास करके व्यर्थ ही अपने सुयश एवं समय को क्यों नष्ट कर रहे हो। जो नीति की बात है मैं कहता हूँ सुनो। संसार में तीन तरह के व्यक्ति होते हैं, एक गुलाब के समान, दूसरे आम के समान और तीसरे कटहल के समान। गुलाब के पेड़ में केवल फूल ही फूल लगते हैं, फल नहीं। आम के पेड़ में फूल और फल दोनों लगते हैं, कटहल के पेड़ में केवल फल लगते हैं, फूल नहीं। इसी प्रकार कुछ लोग लंबी चौड़ी बातें बनाते हैं पर करते धरते कुछ भी नहीं। वे गुलाब की तरह हैं। संत कबीर साहब ने कहा है, कहता पे करता नहीं, मुख का बड़ा लबार, आखिर धक्का खाएगा साहब के दरबार। एक कहे दूजी कहे, दो दो कहे बनाए, ये दो मुख का बोलना घना तमाचा खाए। दूसरे व्यक्ति आम के समान होते हैं। आम के पेड़ में पहले मंजर लगता है, पीछे फल होता है। उसी प्रकार कुछ व्यक्ति जो कहते हैं उसे पूरा भी करते हैं। तीसरे प्रकार के व्यक्ति जो कि कटहल के समान होते हैं, वे कहते नहीं, कि मैं ऐसा करूंगा या वैसा करूंगा, लेकिन जो कार्य उचित है, जो कर्तव्य कर्म है, उसे वे बिना कहे सुने करके दिखला देते हैं। किसी ने कहा कि तीन ही नहीं, चार प्रकार के व्यक्ति होते हैं। एक होते हैं बेर के समान, दूसरे नारियल के समान, तीसरे शिला सदृश और चौथे अंगूर के समान। तात्पर्य यह है कि जैसे बेर का ऊपरी भाग मुलायम होता है, लेकिन उसके भीतर की गुठली बड़ी कड़ी होती है, उसी तरह कुछ व्यक्ति ऊपर ऊपर से बड़ी मीठी चिकनी चुपरी बातें करते हैं, लेकिन उनके मन में गुठली गांठ होती है। संत कबीर साहब के शब्दों में कह सकेंगे, कथनी मीठी खार सी करनी विष की लोए वाली बात वे चरितार्थ करते हैं। दूसरे व्यक्ति नारियल के समान होते हैं। जैसे नारियल का ऊपर भाग कड़ा होता है, लेकिन उसके अंदर स्वच्छ जल और मुलायम उजली गड़ी होती है, उसी तरह कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि उनके मुंह से भले ही कभी कोई कड़ी बात निकल जाए, पर उनका हृदय स्वच्छ, पवित्र और कोमल होता है। तीसरे व्यक्ति शिला यानी पत्थर के समान होते हैं, अर्थात जैसा वचन कर्कश वैसा ही हृदय भी पत्थर, बाहर भीतर एक समान। चौथे व्यक्ति होते हैं अंगूर के समान। अंगूर ऊपर से मुलायम, भीतर भी मुलायम, खाने में सुस्वादु, पौष्टिक और बलवर्धक होता है। ऐसे ही वे व्यक्ति हमेशा उचित, सुहावनी और मुलायम बातें कहते हैं, अर्थात सत्य, कल्याणप्रद एवं प्रिय वचन बोलते हैं, जिसमें मानव हित निहित है, जिसमें मानव हित निहित रहता है। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने लिखा है कि इसके अतिरिक्त अन्य तीन तरह के व्यक्ति भी होते हैं। एक का मन गुबरैला के समान, दूसरे का घर की मक्खियों की तरह और तीसरे का मन मधुमक्खियों के समान होता है। ऐसे तीनों प्रकार के व्यक्तियों की संज्ञा उन्होंने इस प्रकार दी है। विषय साधक सिद्ध शयाने, त्रिविध जीव जग वेद बखाने। फुलवारी में रंग बिरंग के फूल खिलते हैं, दूर दूर से मधुमक्खियां आकर उसका रसपान करती है, मधु बनाती है, लेकिन बगल में रहने वाला गुबरैला कीड़ा वहां नहीं जाता है। वह पाखाने की गोलियां बनाता है और उसी को लुढ़काता फिरता है, उसी में वह आनंद मानता है। उसी तरह कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नजदीक में सत्संग होता है, भगवत चर्चा होती है, पर वहां वे नहीं जाते, विषय वासना में उलटते पुलटते हुए मस्त रहते हैं, इन्हें विषयी कहते हैं। दूसरे लोग घर की मक्खियों की तरह होते हैं। घर में यदि मिठाइयां बन रही हों तो मक्खियां उनका रस लेती हैं, और यदि उसी घर में नन्हे मुन्ने ने पाखाना कर दिया तो वे उन पर भी जाकर बैठती हैं। पाखाने को हटाकर जब साफ कर दिया जाता है तो वे मक्खियां फिर से मिठाइयों पर आ जाती हैं। इसी तरह कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी भगवान का नाम भी लेते हैं और कभी विषयों में भी रमन करते हैं। इन दोनों ओर रहने वाले की संज्ञा साधक की दी गई है। तीसरे सिद्ध पुरुष मधुमक्खी की तरह होते हैं। जैसे मधुमक्खी सिर्फ फूल का पराग ग्रहण करती है, उसी तरह सिद्ध पुरुष भगवत चरण कमल से अनुराग रखकर उसका पराग ही ग्रहण करते हैं और ब्रह्मानंद में मग्न रहते हैं। कथित चार प्रकार के व्यक्तियों के अतिरिक्त समाज में अन्य चार प्रकार के व्यक्ति भी देखने को मिलते हैं: मक्खी चूस, कंजूस, उदार और दाता। मक्खी चूस वैसे होते हैं जैसे यदि घी में मक्खी पड़ जाए तो वे उसे निकाल कर फेंकना नहीं चाहते, उसे चूस कर फेंकते हैं ताकि घी बर्बाद न हो। दूसरे होते हैं कंजूस, वे अपने लिए तो सब कुछ करते हैं पर दूसरों के लिए कुछ भी नहीं। तीसरे होते हैं उदार, वे अपने लिए भी व्यवस्था करते हैं और दूसरों का भी ख्याल करते, ध्यान रखते हैं। चौथे होते हैं दाता, जो अपनी परवाह नहीं करते हैं और दूसरों के हित के लिए सब कुछ करने को तैयार रहते हैं, करते हैं। हमारे गुरुदेव कहा करते थे कि यदि दाता नहीं बन सको तो कम से कम उदार तो अवश्य बनो। भगवान श्री राम कहते हैं कि मनुष्येतर जिसने भी, जितने भी प्राणी हैं उन्हें अपने आत्म कल्याणार्थ सोचने की क्षमता नहीं है, लेकिन तुम तो सोच समझ सकते हो। इस प्रवचन का शेष अंतिम भाग अगले प्रवचन पाठ में। परम पूज्य महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन दिनांक दो तीन दो हजार एक ईस्वी को अखिल भारतीय संतमत सत्संग के नब्बे वार्षिक महाधिवेशन अररिया में अपराह्नकालीन सत्संग के शुभ अवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।